तारक महता का उल्टा चश्मा टेलेविजिन का वन अब दो लॉंगस्ट रॉनिंग शोज में से एक है इस शो ने ओडियोंस को खुद से एक अनूखे रिष्टे में बांधे रखा है और 11 सालों के बाद भी शो उतनी ही मजबूती से खड़ा है ट्यापी रेटिंग के लिस्ट में भी शो अपनी पकड़ हमेशा बनाए रखता है तो आईए इस वीडियो में हम आपको उन पांच वज़े के बारें बताते हैं जो तारक महता की पॉपलारिटी और शो की चाम को बढ़करा रखने के पीछे हैं जी हां जो सबसे पहले और बड़ी वज़े है वो है शो के स्टोरी लाइन जो बेहती प्यारी और रियलिस्टिक सी है जो सीधी ओडियंस के दिलों तक पहुँचती है लोग इस शो को अपनी रियल लाइफ से कनेक्ट कर पाते हैं इस सीरियल में डेली शोप्स की तरह सास बहु के ड्रामे और सुपर नाच्रल शोज जैसी काल्पनिक चीज़ों को जगए नहीं दी गई है शो में हमारी आपकी लाइफ से जोड़ी रियालिटी को बेहती अनुखे तरीकों से दिखाया जाता है रोजमरा की जिन्दगी की हर छोटी छोटी चीज़ को इतने समाने तरीके से परोसा जाता है कि लगता है मानों ये सब हमारे ही किसी फैमिली मेंबर के साथ हो रहा है आज के दौर में लोग ड्रामे की बजाए रियालिस्टिक कंटेंट को देखना पसंद करते हैं और यही वज़ा है कि लोग इस शोट से 11 साल से जुड़े है तारक मेता की सबसे खास बात है कि शोट में शोट मेसेज पर फोकस किया जाता है जो आज पर टीवी के बहुत कम सीरिल्स में देखने को मिलता है टीवी पर टी आरपी के लिए ऐसे शोज आ चुके हैं जिससे बच्चों पर गलत मेसेज जाता है ऐसे में तारक मेता एक ऐसा सीरियल है जो सभी को अवेर करने के साथ साथ मोरल लेसंस देता है लगबर शोट के हर प्लॉट का एंड किसी शोशल मेसेज पर ही होता है हसी मजा के सहारे किसी सोशल मेसेज को लोगों तक बिना किसी फरजीहत के पहुँचाना इस शोग की यूएस पी भी है कॉपटीजन के रेच में अक्सर फैमिली बेस सीरियल पिछड जाते हैं मगर तारग महिता ने इसे ही अपना हत्यार बनाया है और बागी सीरियल को पच्छार कर अपनी एक अलग पहचान बनाई है बच्चे होए बजुर्ग हर जनरेशन के साथ बैट कर इस शोग को देखा जा सकता है यहीरीजन है कि शोड़ लोगों के दिलों पर राज कर रहा है किसी बी सीरियल के हिट होने के पीछे उसके स्टारकास्ट का सबसे बड़ा हात होता है इस सीरियल के कई स्टार्स 11 सालों से जुड़े हुए हर कोई अपने अपने कैरेक्टर में ऐसे रम गया है सबी स्टार्स से और्डियंस इतना ज्यादा कनेक्ट हो चुके हैं कि दूसरे किसी स्टार को उस कैरेक्टर में वो देख भी नहीं सकते हैं तारक मेता का उल्टा चश्मा का स्लोगन है हसते रहो खुश रहो ये शोव इस स्लोगन पर पूरी तरह घरा उतरता है छोटे छोटे सींस में कॉमेडी का तड़का ऐसा लगाया जाता है कि लोग हसने को मजबूर हो जाते हैं और अपनी रोजमरा की जिंदगी में इस शो को देखकर उनके चेहरे पर एक अलग ही खुशी आ जाती है जेठा लाल से लेकर चमपक लाल तक हर किरदार की कॉमेडी की टाइमिंग पॉफेक्ट है वेल तो ये थी वो पांच बज़े जिससे तारक मेरता का उलटा चश्मा लोगों के दिलों पर राज करता है और ऐसे में ये कहना गलत नहीं होगा कि जब एक बार कोई शो से जोड़ता है तो उसका इस सीरियल से दिलवाला रिष्टा बन जाता है वेल अगर आप भी शो के फैन है तो ज़रूर बताएए कि आपको शो की सबसे खास बात क्या लगती है ज़रूर लिखिए अपनी उपिनियन निजे कमेंट सेक्शन में